Ranchi Test में team India को मिल गया उसका नया धोनी। इंग्लैंड के खिलाफ मैच की पहली ही पारी में कर दी अनहोनी। जी हां, रांची के शहर को यूं तो पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के शहर के तौर पर जाना जाता है, लेकिन इंग्लैंड के खिलाफ जारी Ranchi Test मैच में team india की पहली पारी में जैसी अनहोनी देखने को मिली है, उसके बाद तो हर तरफ सिर्फ एक नाम के चर्चे हो रहे हैं और ये नाम है किसी और का नहीं बल्कि team india के नए विकेटकीपर बल्लेबाज dhruv jurel का। वो dhruv jurel जो कि कारगिल युद्ध के एक सिपाही के बेटे हैं, जिनके लिए team india के लिए खेलना एक बड़ा ख्वाब था। उन्होंने राजकोट टेस्ट में ही team india के लिए अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया था। हालांकि राजकोट में भी dhruv jurel ने शानदार विकेट कीपिंग की थी, अच्छी बल्लेबाजी की थी, लेकिन क्योंकि राजकोट टेस्ट मैच में यशस्वी जायसवाल ने एक शानदार दोहरा शतक जड़ा, सरफराज खान भी अच्छी बल्लेबाजी करते रहे, इसीलिए dhruv jurel बहुत ज्यादा चर्चाओं में नहीं आए। लेकिन Ranchi Test मैच में team india के लिए dhruv jurel ने एक ऐसी संकट मोचक की पारी खेली, कुछ ऐसा प्रदर्शन किया कि आज उनकी तुलना पूर्व भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी के साथ होने लग गई है। और अब तो ऐसा लग रहा है कि dhruv jurel ने team india में आने के बाद कई दूसरे नामों के लिए खतरे की घंटी भी बजा दी है। बहरहाल Ranchi Test मैच में team india की अगर पहली पारी की बात की जाए तो dhruv jurel team india के लिए टॉप स्कोरर रहे। उन्होंने 90 रनों की शानदार पारी खेली और इस दौरान उन्होंने team india के पुछल्ले बल्लेबाजों के साथ में पारी खेलते हुए team india को इस संकट की स्थिति से उबारा। दरअसल इंग्लैंड ने team india के खिलाफ पहली पारी में 353 रन बनाए थे। team india को शुरुआत से ही लगातार झटके लग रहे थे। dhruv jurel जिस वक्त बल्लेबाजी करने के लिए आए उस वक्त team india ने 161 रन के स्कोर पर 5 विकेट गंवा दिए थे और तो और 171 रनों का स्कोर आते आते तो team india के 7 विकेट गिर गए थे। लेकिन फिर dhruv jurel ने न सिर्फ भारत की पारी को संभाला बल्कि अपने टेस्ट करियर की पहली हाफ सेंचुरी भी जड़ दी। dhruv jurel ने पहले तो 96 गेंदों पर मैच के तीसरे दिन 3 चौके और 1 छक्के की मदद से अपनी हाफ सेंचुरी पूरी की और इसके बाद जरूरत के मुताबिक कभी धीमे तो कभी आक्रामक अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए छक्के भी लगाए। हालांकि dhruv jurel अपने पहले टेस्ट शतक को पूरा करने के काफी करीब तक पहुंचे, लेकिन दूसरे छोर से मदद ना मिलने के चलते वो महज 10 रनों से इस उपलब्धि को हासिल करने से चूक गए। हालांकि यहां पहुंचने के बाद उन्होंने team india के लिए मैच को काफी हद तक सुरक्षित कर दिया है। dhruv jurel ने जहां कुलदीप यादव के साथ मिलकर 8वें विकेट के लिए 76 रनों की बेशकीमती पार्टनरशिप की, तो वहीं 9वें विकेट के लिए आकाशदीप सिंह के साथ मिलकर भी 40 रनों की पार्टनरशिप की। हकीकत तो यह है कि team india के बल्लेबाजों को जल्द पेविलियन भेजने के बाद एक वक्त पर इंग्लैंड को रांची में भारत के खिलाफ बड़ी बढ़त की उम्मीद दिख रही थी, लेकिन dhruv jurel की पारी ने इंग्लैंड के अरमानों पर पानी फेर दिया और इंग्लैंड को पहली पारी में सिर्फ 46 रनों की बढ़त पर ही रोक दिया। भारत की पारी में dhruv jurel के अलावा सिर्फ यशस्वी जायसवाल ही एक सम्मानजनक स्कोर बना पाए। यशस्वी जायसवाल ने मैच में 73 रनों की पारी खेली। वहीं इंग्लैंड की ओर से शोएब बशीर ने सबसे ज्यादा 5 विकेट लिए।